जय हिंद दोस्तों, मैं आपका अपना यश। अभी जो मैं वीडियो लेके आई हूँ वो है AOC recruitment 2023 के लिए, और मैं इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा आप किस स्टेट के रहने वाले हो, किस कमांड के, किस कमांड में आपको अप्लाई करना चाहिए, कितनी पोस्टें कहाँ पे है और हमें पोस्टें देख के अप्लाई करना चाहिए या सेंटर देख के या कैसे भी जो भी है, आपको एक एक डाउट क्लियर कर दूंगा। क्योंकि काफ़ी दोस्तों को हमें कौन सी कमांड में अप्लाई करें, यहाँ पे इतनी पोस्टें हैं, ये है वो, मतलब काफ़ी सारे डाउट है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, जो मेन पॉइंट है वो कवर करूंगा, जिसमें आपके डाउट है उसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, स्टेप स्टेप बाय स्टेप भाई हमें फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, कौन सा हमें रीजन देना है, मतलब किस स्टेट के बंदे को कौन से जगह पे फॉर्म अप्लाई करना है। तो मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा। अगर वीडियो आपको सही में अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करना और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। अभी मैं आपको दिखाता हूँ।
सबसे पहले आप aoc recruitment पे जाओगे। AOC recruitment लिखते ही सबसे ऊपर आपको आर्मी ऑर्डनेंस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका लिंक दिखाई देगा, उस पर क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपको सबसे पहले ये इंटरफेस दिखाई देगा। आप क्या करोगे, कैंडिडेट लॉगिन या साइन अप पे जाओगे। अभी जिन्होंने पहले अपना ईमेल आईडी से और मोबाइल नंबर से आईडी बना रखी है वो तो डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। अगर किसी ने नहीं बना रखी तो वो क्रिएट न्यू अकाउंट करेंगे और अपनी मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी के थ्रू अपना अकाउंट क्रिएट कर लेंगे और अकाउंट क्रिएट करने के बाद लॉगिन कर देंगे। तो मैंने अकाउंट पहले से बना रखा है तो मैं डायरेक्ट लॉगिन करूँगा। लॉगिन करते ही ऐसे दिखाई देगा न्यू एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन। तो मैं उसमें अपनी डिटेल कर भर दूंगा। ये एडवर्टाइजमेंट नंबर दे रखी है, ये एडवर्टाइजमेंट थी ये। अभी मैं किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, मान लो मैंने फॉर्म में अप्लाई कर दिया फायरमैन के लिए। यहाँ पे दोनों ऑप्शन शो होंगे, तो आप फायरमैन के लिए कर रहे हो तो फायरमैन, अगर ट्रेडमैन के लिए कर रहे हो तो ट्रेडमैन। मैंने फायरमैन कर दिया और मेल कैंडिडेट हूँ मैं। अगर ट्रेडमैन मैट कर देता हूँ तो ऐसे शो होगा। तो मैंने यहाँ पे फायरमैन कर रखा है मेल, और मैं कौन सी कास्ट है तो मैं जनरल से अनरिजर्व कर दिया, कैटेगरी नन कर दिया। अगर आप एक्स सर्विसमैन हो या स्पोर्ट्समैन हो तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अभी टेंथ क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है तो टेंथ कर दिया, और, और कोई छूट है तो वो कर सकते हो। उसके बाद I agree पे क्लिक कर दिया।
और न्यू एप्लीकेशन, आपकी पर्सनल डिटेल आ जाएगी जो आपने आईडी वगैरह बनाते हुए टाइम भरा था, मोबाइल नंबर है या जो भी मेल आईडी वगैरह आ जाएगी। तो ये आप अपनी पर्सनल डिटेल भर देना, जो अपना हाउस नंबर है या नाम है जो भी अपना सब कुछ चेक करके यहाँ पे एंटर कर देना। उसके बाद क्या है, एजुकेशन डिटेल, यहाँ पे आपने क्या कर रखी है, ट्वेल्थ है, ग्रेजुएशन है, बीएससी जो भी कर रखा है वो अपनी डिटेल भर देना अपने हिसाब से। ये स्कूल, यूनिवर्सिटी, बोर्ड वगैरह जो भी है, आपके कितने परसेंटेज है उस हिसाब से। फिर उसके बाद अगर आपने एम्प्लॉयमेंट में रजिस्ट्रेशन करा रखा है तो वो भर देना, लेकिन हमने नहीं करवा रखा तो हम इसको नो रहने देते हैं। अब यहाँ पे क्या है, आप अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना। इसमें आप अपनी फ़ोटो अपलोड कर देना, सिग्नेचर की, और आधार कार्ड या जो भी अपने आईडी कार्ड दे रहे हो, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी दे रहे हो आप उसकी फ़ोटोकॉपी अपलोड कर देना। टेंथ की डीएमसी की फ़ोटोकॉपी अपलोड कर देना। अभी ये सबसे मेन पार्ट आता है इसका, ये अभी सबसे ज़्यादा कंफ्यूज इसी में है लोग, भाई हम क्या कौन सा सेंटर भरें, क्योंकि पर्सनल डिटेल, एजुकेशन, क्वालिफिकेशन जो भी बाकी डिटेल से भी आप आराम से भर रहे हो, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो भाई क्या करना है। तो मैं आपको बता देता हूँ क्या ये पहले दे रखा है एग्जाम सिटी, इसका मतलब है आप किस शहर में अपना फिजिकल और रिटन एग्जाम देना चाहोगे। तो ये है, आप क्या करना, आप अपने सबसे नज़दीक जो सेंटर है उसी को फिलअप करना, ताकि आपको आने जाने में सुविधा रहे। अब मान लो मैं पंजाब का या हरियाणा का रहने वाला हूँ, तो मैं सबसे पहले मेरे देखूंगा नज़दीक कौन सा एग्ज़ाम सेंटर है जहाँ पे मैं जल्दी से पहुँच सकता हूँ और आराम से, ताकि कम खर्चे में मैं अपना फिजिकल और रिटन एग्ज़ाम दे के आ सकता हूँ। तो मैं जैसे मान लो मेरे पास बठिंडा लगता है, तो मैंने यहाँ पे देखा बठिंडा है या हाँ देखो बठिंडा शो कर रहा है, तो मैं सबसे पहला ऑप्शन दे दूंगा बठिंडा। भाई मेरे को सबसे पहले मेरे को बठिंडा। फिर मैं मेरा दूसरा ऑप्शन देखूंगा भाई और नज़दीक है बठिंडा के बाद और क्या नज़दीक है, मेरे को लग रहा है दप्पर अम्बाला नज़दीक पड़ता है, तो मैं दप्पर भर दूंगा। ये मैं हरियाणा वालों के लिए बता रहा हूँ, बाकी स्टेट अपने हिसाब से देख सकते हैं। भाई किसी के आगरा नज़दीक पड़ता है, किसी के कुछ भी, वो उसी हिसाब से प्रायोरिटी में भरे। मैंने बठिंडा नज़दीक लगता है, मैंने बठिंडा भर दिया। आगरा वाले अपना आगरा भी भर सकते हैं, इसमें आगरा का भी ऑप्शन होगा, जैसे ये रहा आगरा का, तो वो अपने हिसाब से भरे। अब फिर मेरे को तीसरा मेरे को लगा भाई और कौन सा नज़दीक पड़ेगा, तो मेरे को लग रहा है लालगढ़ मेरे जो गंगानगर है नज़दीक पड़ता है, तो मैंने तीसरा ऑप्शन गंगानगर का भर दिया। चौथा ऑप्शन मेरे को लगा भाई और कौन सी नज़दीक पड़ती है मेरे, ऊंची बसी वाली मान के चलो मेरे नज़दीक पड़ती है, तो मैंने ऊंची बसी कर दी। और फिर मेरे को लगा मेरे आगरा, इसके बाद आगरा नज़दीक पड़ता है। तो ये क्या है, मेरे को पांच सेंटरों में से कोई ना कोई सेंटर पे दे दिया जाएगा। आप यहाँ पे फिजिकल और रिटन एग्ज़ाम दे सकते हो। ठीक, तो आप इस हिसाब से अपना एग्ज़ाम सिटी चॉइस कर सकते हो। साउथ के रहने वाले अपने साउथ के हिसाब से भर देंगे, जो भी जिनके नज़दीक पड़ता है। अभी साउथ वाले पुलगांव भर सकते हैं, सबसे नज़दीक मान लो आपके पुलगांव पड़ता है। और उसके बाद ये पुणे का सेंटर पड़ता है तो पुणे का भर दिया। ऐसे आप अपने नज़दीक का सेंटर भर सकते हो। अभी सबसे ज़्यादा अभी इसमें दिक्कत है क्योंकि इसमें आपको अलग अलग पोस्ट दे रखी है। भाई ईस्टर्न कमांड में इतनी पोस्टें हैं, वेस्टर्न में इतनी है, तो उस हिसाब से भाई हम कमांड के हिसाब से भरें किसमें पोस्ट ज़्यादा है हम वहाँ का Form apply कर दें। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना। आपको क्या है, इसमें आपको ये प्रेफर्ड लोकेशन दे रखी है। अगर आप जॉब लग जाते हो तो सबसे पहले आप कहाँ पे जॉब करना पसंद करोगे, मतलब क्या है, आप अपने घर के नज़दीक दोगे। मान लो मैं अब मैंने पुलगांव वगैरह ये भर दी, मैं साउथ का रहने वाला हूँ, तो मैं सोचूंगा मेरे को पहली पोस्टिंग साउथ में मिले, तो मैं सेलेक्ट कर दूंगा मेरे को साउथ में, साउथ में कोई भी डिपो मिल जाए तो वहाँ पे लोकेशन। अगर मेरे को साउथ में मेरे को लो जॉब नहीं मिलती है, साउथ वाले में वैकेंसी मतलब मेरिट वाले साउथ वाले में चली जाती है, तो मेरे को मेरा दूसरा ऑप्शन रहेगा साउथ के बाद मेरा, मैं चाहता हूँ अब मेरे को साउथ नहीं मिले तो सेंट्रल वेस्ट मिल जाए, फिर सेंट्रल साउथ वेस्ट मिल जाए। मतलब मैं अपने पास पास की लोकेशन देखूंगा। और आपको क्या है, सभी ये भरनी है। ईस्ट भर दी मैंने, और ईस्ट के बाद सेंट्रल ईस्ट भर दी, अभी नॉर्थ। तो क्या है, मेरे को सबसे पहले मेरी चॉइस रहेगी, मैं मेरे को साउथ में जॉब लोकेशन दी जाए, सबसे पहले मेरी पोस्टिंग साउथ में हो। अगर साउथ में मेरे से ज़्यादा मेरिट वाले कैंडिडेट है उनको चॉइस मिल रही है तो मेरे को सेंट्रल ईस्ट मिल जाए, ये साउथ वेस्ट मिल जाए। अगर मैं मान लो यहाँ का रहने वाला हूँ, दिल्ली के आसपास का, तो मैं सोचूंगा मेरे को सेंट्रल ईस्ट कमांड मिल जाए दिल्ली के पास, लेकिन मैं पहले ही सिलेक्ट कर रखा है तो उस हिसाब से सेंट्रल ईस्ट को हटा देता हूँ एक बार।
इसमें क्या है, साउथ, हाँ साउथ कर दिया। अब मेरे सोच रहा हूँ मैं सेंट्रल ईस्ट मिल जाए मेरे को, दिल्ली के पास का रहने वाला हूँ। या उसके बाद अलग अलग कमांड है, क्या मेरे को नॉर्थ लास्ट में मिले, तो मेरी चॉइस रहेगी मैं कौन सी स्टेट का रहने वाला हूँ और वो मेरी स्टेट में कौन सी कमांड के पास लगता है। तो ये सात कमांडें हैं, तो सात कमांडों में आप देख लेना आप कौन सी स्टेट के हो और आप कौन सी कमांड में लगते हो, उस हिसाब से अपना भर देना। मैंने वो भर रखा है पहले से, south east north west command रह गया। तो आप अपनी लोकेशन देख के उस हिसाब से आप गूगल वगैरह सर्च करके तो वो उस हिसाब से अपनी चॉइस दे देना। भाई अगर मेरे को सेंट्रल ईस्ट कमांड में जॉब नहीं मिलती तो सेंट्रल वेस्ट में दे दी जाए, सेंट्रल वेस्ट से साउथ वेस्ट में। ये क्या है, आल लिस्ट जो लगेगी वो ऑल इंडिया बेस पे मिलेगी, लगेगी। और जो आपको पोस्टिंग दी जाएगी, सबसे पहले पोस्टिंग किस रीजन में चाहते हो वो पोस्टिंग आपको इस हिसाब से चॉइस दी जाएगी। आपकी सबसे पहली चॉइस अगर सेंट्रल ईस्ट है तो आपको सेंट्रल ईस्ट देने की कोशिश करें। अगर सेंट्रल ईस्ट में वैकेंसी नहीं मिलती, फुल हो गई है, जो ज़्यादा मेरिट वाले हैं उनको दे दी है, तो आपको सेंट्रल वेस्ट दे दी, दे दी जाएगी। अगर वहाँ पे भी फुल है तो साउथ वेस्ट दे दी जाएगी, वहाँ पे फुल है तो ईस्ट दे दी। इस हिसाब से आपको चॉइस मिलेगी। ये नहीं है भाई इसमें इतनी वैकेंसी है उसी में आप फाइट करोगे। आप फाइट पूरी पूरी वैकेंसी है। अगर ट्रेडमैन में बारह सौ उनचास वैकेंसी है तो बारह सौ उनचास में आप फाइट कर रहे हो। अगर फायरमैन में पाँच सौ चौवालीस वैकेंसी है, पाँच सौ चौवालीस में फाइट कर रहे हो। न कि जो कमांड के हिसाब से वो वैकेंसी दे रखी है, वो सिर्फ ये बताया गया कि इतनी वैकेंसी इस कमांड में खाली है, न कि ये बताया गया कि आप इतनी वैकेंसी में फाइट करोगे। तो आप इस हिसाब से अपने फॉर्म को अप्लाई कर देना और ये करने के बाद आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। और यहाँ पे अपना सबमिट करके प्रीव्यू एंड सबमिट कर लेना, प्रीव्यू कर देख लेना आपने जो डिटेल भरी है वो सही से भरी है और अपना फॉर्म अप्लाई कर देना। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, जो जानकारी अच्छी लगी हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर करना। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।